श्री भक्तमाल में प्रभु प्राप्ति के मार्ग का अनुसरण करने वाले भक्त श्री दधीचि जी परोपकाराय सत्ताम विभूत्या। एक बार की बात है, देवराज इंद्र अपनी सभा में बैठे थे। उन्हें अभिमान हुआ कि हम तीनों लोगों के स्वामी हैं। ब्राह्मण हमें यज्ञ में आहुति देते हैं, देवता हमारी उपासना करते हैं, फिर हम सामान्य ब्राह्मण बृहस्पति से इतना क्यों डरते हैं? उनके आने पर खड़े क्यों हो जाते हैं? वे तो हमारी जीविका से पलते हैं, ऐसा सोच करके वे राज्य सिंहासन पर डट कर बैठ के भगवान बृहस्पति के आने पर ना तो वे स्वयं उठे और ना सभासदों को उठने दिया। देवगुरु बृहस्पति जी इंद्र का यह औद्धत्य देख करके लौट के और कहीं एकांत में जाकर के छिप के। थोड़ी देर के पश्चात देवराज का मद उतर गया। उन्हें अपनी गलती मालूम हुई। वे अपने कृत्य पर बड़ा पश्चाताप करने लगे। दौड़े दौड़े गुरु के यहाँ आए, किंतु गुरु जी तो पहले ही चले गए थे। निराश होकर के इंद्र लौट आए। गुरु के बिना यज्ञ कौन कराए? यज्ञ के बिना देवता शक्तिहीन हो गए। असुरों को यह बात मालूम हो गई। उन्होंने अपने गुरु शुक्राचार्य को सम्मति से देवताओं पर चढ़ाई कर दी। इंद्र को स्वर्ग छोड़ करके भागना पड़ा। स्वर्ग पर असुरों का अधिकार हो गया। पराजित देवताओं को लेकर के इंद्र भगवान ब्रह्मा जी के पास गए। अपना सब हाल सुनाया। ब्रह्मा जी ने कहा, त्वष्टा के पुत्र विश्व रूप को अपना पुरोहित बना करके काम चलाओ। देवताओं ने ऐसा ही किया। विश्व रूप बड़े विद्वान, विदज्ञ और सदाचारी थे, किंतु इनकी माता असुर कुल की थी। इससे ये देवताओं से छिपा करके असुरों को भी कभी-कभी भाग दे देते थे। इससे असुरों के बल की वृद्धि होने लगी। इंद्र को इस बात का पता चल गया। उन्हें दूसरा कोई उपाय ही नहीं सोचा। एक दिन विश्वरूप एकांत में बैठे वेद अध्ययन कर रहे थे कि इंद्र ने पीछे से जाकर के उनका सिर काट लिया। इस पर उन्हें ब्रह्म हत्या लग गई। जिस किसी प्रकार गुरु बृहस्पति जी प्रसन्न हुए, उन्होंने यज्ञ आदि करा करके ब्रह्म हत्या को पृथ्वी, जल, वृक्ष और स्त्रियों में बांट दिया। इंद्र का फिर से स्वर्ग पर अधिकार हो गया।
इधर त्वष्टा ऋषि ने जब सुना कि इंद्र ने मेरे पुत्र को मार दिया है तो उन्हें बड़ा दुख हुआ। अपने तप के प्रभाव से उन्होंने उसी समय इंद्र को मारने की इच्छा से एक बड़े भारी बलशाली दैत्य वृत्रासुर को उत्पन्न किया। वृत्रासुर के पराक्रम से संपूर्ण त्रैलोक्य भयभीत था। उनके ऐसे पराक्रम को देख करके देवराज इंद्र भी डर गए। वे दौड़े दौड़े ब्रह्मा जी के पास गए। सब हाल सुना करके उन्होंने ब्रह्मा जी से वृत्रासुर के कोप से बचने का कोई उपाय पूछा। ब्रह्मा जी ने कहा, देवराज, तुम किसी प्रकार वृत्रासुर से बच नहीं सकते। वह बड़ा बली, तपस्वी और भगवत भक्त है। उसे मारने का एक ही उपाय है कि नमिष अरण्य में एक महर्षि दधीची तपस्या कर रही हैं। उग्र तप के प्रभाव से उनकी हड्डियाँ वज्र से भी अधिक मज़बूत हो गई हैं। यदि परोपकार की इच्छा से वे अपनी हड्डियाँ दे दें और उनसे तुम अपना वज्र बनाओ तो वृत्रासुर मर सकता है। ब्रह्मा जी की सलाह मान करके देवराज समस्त देवताओं के साथ नैमिषारण्य में पहुँचे। उग्र तपस्या में लगे हुए भगवान दधीची की, की उन्होंने भांति भांति से स्तुति की। तब ऋषि ने उनसे वरदान मांगने के लिए कहा। इंद्र ने हाथ जोड़ करके कहा, त्रिलोक की मंगल कामना के निमित्त आप अपनी हड्डियाँ हमें दे दीजिए। महर्षि दधीची ने कहा, देवराज, समस्त देहधारियों को अपना शरीर प्यारा होता है। स्वेच्छा से इस शरीर को जीवित अवस्था में छोड़ना बड़ा कठिन होता है। किंतु त्रिलोक की मंगल कामना के निमित्त मैं इस काम को भी करूँगा। मेरी इच्छा तीर्थ करने की थी। तो इंद्र ने कहा, भ्रमण, समस्त तीर्थों को मैं यहीं बुला लेता हूँ। ये कहकर के देवराज ने समस्त तीर्थों को नैमिषारण्य में बुलाया। सभी ने ऋषि की स्तुति की। ऋषि ने सब में स्नान, आचमन आदि किया और वे समाधि में बैठ के जंगली गौ ने उनके शरीर को अपने कांटेदार जीभ से चाटना आरंभ किया। चाटते चाटते चमड़ी उड़ गई। तब इंद्र ने उनकी तप पूत रीढ़ की हड्डी निकाल ली। उससे एक महान शक्तिशाली तेजों में दिव्य वज्र बनाया गया और उसी वज्र की सहायता से देवराज इंद्र ने वृत्रासुर को मार करके त्रिलोकी के संकट को दूर किया। इस प्रकार एक महान परोपकारी ऋषि के अद्वितीय त्याग के कारण देवराज इंद्र बच गए और तीनों लोग सुखी हुए।
संसार के इतिहास में ऐसे उदाहरण बहुत थोड़े मिलेंगे, जिनमें स्वेच्छा से केवल परोपकार के ही निमित्त, जिनमें मान प्रतिष्ठा आदि अपना निजी स्वार्थ कुछ भी ना हो, अपने शरीर को हँसते हँसते एक याचक को सौंप दिया गया हो। इसलिए भगवान दधीची का ये त्याग परोपकारी संतों के लिए एक परम आदर्श है। दधीची ऋषि की और भी विशेषता देखिए। श्री अश्विनी कुमारों को ब्रह्म विद्या का उपदेश देने के कारण इंद्र ने इनका मस्तक उतार लिया था। फिर अश्विनी कुमारों ने इनके धड़ पर घोड़े का सिर चढ़ा दिया और इससे इनका नाम अश्वशिरा विख्यात हुआ। फिर इंद्र ने इनके साथ इतना दुष्ट बर्ताव किया था, उसी इंद्र की महर्षि ने अपनी हड्डी दे करके सहायता की। संतों की उदारता ऐसे ही होती है। वज्र बनने के बाद जो हड्डियाँ बची थी, उन्हीं से शिवजी का पिनाक धनुष बना था। दधीची ब्रह्मा जी के पुत्र, अथर्वा ऋषि के पुत्र थे। साबरमती और चंद्रभागा के संगम पर इनका आश्रम था।